Hello, good morning class eight. हम लोग कर रहे थे आपका पार्ट बारह, जहाँ पहिया है, उसके प्रश्न उत्तर कर रहे थे। प्रश्न नंबर एक मैंने आप लोगों को दे दिया था, उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने वो अपनी कॉपी पे साफ तरीके से लिख लिया होगा। आज है आपका प्रश्न नंबर दो। देखिए, शुरुआत में पुरुषों ने इस आंदोलन का विरोध किया, परंतु आर साइकिल के मालिक ने इसका समर्थन किया, क्यों? जब औरतों ने साइकिल चलाना शुरू किया तो पुरुषों ने इसका विरोध किया, इसको अपनाया नहीं, लेकिन जो आर साइकिल के मालिक थे उन्होंने इसको सपोर्ट किया, इसको अपना समर्थन दिया, ऐसा क्यों? ये सवाल पे पूछा जा रहा है। उत्तर देखिए, प्रारंभ में पुरुषों द्वारा महिलाओं के साइकिल आंदोलन का विरोध करना स्वाभाविक था, क्योंकि पुरुष प्रधान समाज में महिलाओं का बाहर जाकर काम करना अच्छा नहीं समझा जाता था। परंतु आर साइकिल के मालिक ने समर्थन किया, क्योंकि आर साइकिल के यहाँ से लेडीज साइकिल की बिक्री 350 प्रतिशत की चौंकाने वाली वृद्धि हुई। देखिए, जब औरतों ने साइकिल चलाना शुरू किया तो उस समय पुरुषों का विरोध करना एक जाहिर सी नेचुरल बात थी, इसलिए क्योंकि उस समय औरतों औरतों को घर से बाहर निकलकर काम करने की परमिशन नहीं थी और पुरुष प्रधान समाज था, मतलब औरतों को पुरुषों के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता था। हर अपनी ज़रूरत के लिए पुरुषों से ही उन्हें परमिशन लेनी पड़ती थी, उन्हें जो कुछ भी चाहिए होता था। तो जाहिर सी बात है, पुरुषों ने तो इसका विरोध करना ही था, क्योंकि अब औरतें जो थी वो अपने पैरों पे खड़ी हो रही थी। मगर आर साइकिल के मालिक ने इनका समर्थन किया, इसलिए किया क्योंकि जब औरतों ने साइकिल चलाना सीखा तो आर साइकिल के जो मालिक थे उनकी लेडीज़ साइकिल की बिक्री 350 प्रतिशत तक बढ़ चुकी थी। उनको फ़ायदा हो रहा था, लेडीज़ साइकिलें ज़्यादा से ज़्यादा बिक रही थी, इसलिए उन्होंने उसका समर्थन किया। प्रश्न नंबर तीन है आपका, प्रारंभ में इस आंदोलन को चलाने में कौन-कौन सी बाधाएं आई? जब शुरुआत में ये आंदोलन शुरू हुआ तो इसको चलाने में क्या-क्या मुश्किलों का सामना औरतों को करना पड़ा? उत्तर है, प्रारंभ में पुडुकोट्टई जिले की महिलाओं को अनेक बाधाओं का सामना करना पड़ा। जो <clears throat> पुडुकोट्टई इलाका था वहाँ की महिलाओं को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा। जैसे कि शुरू-शुरू में पुरुष साइकिल चलाने वाली स्त्रियों पर ताना कसते थे, उन्हें बुरी दृष्टि से देखते थे। जैसे जब औरतों ने नया नया साइकिल चलाना शुरू किया तो जो पुरुष थे वो उन पर ताना कसी करते थे, गलत कमेंट पास किया करते थे और उनको गलत दृष्टि से, गलत नज़रों से देखा करते थे। पुरुष इस तरह साइकिल चलाने वाली महिलाओं को परिवार के लिए कलंक और अपराधी समान मानते थे। जो पुरुष थे, आदमी थे, वो साइकिल चलाने वाली औरतों को अपने परिवार के लिए एक कलंक माना करते थे और अपराधी मानते थे कि इन्होंने बहुत बड़ा कोई पाप कर दिया है, उनको इस दृष्टि को सहना पड़ता था। तो बच्चों, आज आप लोगों ने इसका प्रश्न नंबर दो और तीन कर लिया है, तो उम्मीद करती हूँ आप लोग इसको कॉपी पे अच्छी तरीके से लिख लेंगे। तब तक आप लोग घर पे रहिए, सेफ रहिए। तब तक के लिए बच्चों, खुदा हाफिज़।